यहां फियार लेके, बैठ गया, बोलता है कि कोन हट आता देखते हैं। और लेके बैठ के बोलता है कि G20 आयागा तो इसलमद्धेला फ्यक्वा देंगे। बोलता है कि मंद्र हट आई है तब हम यह अठ आएंगे। लेकिन इन्होंने बोला, जो हटाएगा एक ट्टा ऐए मेरा उसका हाथ काट लेंगे, जो पहले मेरा काउटर चीजँ बाद करने के बाद कर दिया इन्होंने। अभी तो जवानी है, अभी हत्यार क्यों निकालेगा, क्या सिख रहा है, मावाब से क्या सिख रहा है, बहुत गलत बात है, यह चीज नहीं करना चाहिए, रिक्वेस्ट करकर करके बोलना चाहिए कि हमको दो घंटा, पांच घंटा समय दीजे, हम कर देते हैं, यही है, और कु भाण बॉलको छएगा, थो रहा है, यही है, यही है, रहा आफू, यही है, बहुत चाहिए, यही चाहिए, प्रकॉल काड़ों। कि यह जो आतिकरमान रोड में आप किया है क्या सही है कि यह जो कि इसका बारा देते हैं इसका बारा देते हैं हमको हमको एक बात पर समझ में रंगडारी वाली बात कहां से आप मामला क्या है हम बात करेंगे दिकारियों से सुचना हम यहीं मिली है कि जैसा ही इनपोर्स्मेंट टीम के यहां पहुंची हुई है और यह काटा निकाल करके बैठ गया है कि देखते हैं कोन हाट आता है हमारी दुकान को जैसा कि आप सभी को पता है कि अतिकर्मन मुक्त लगतार बिभीन चेतरों में किया जा रहा है तो आपको हम बता दें यह कड्रू का द्रिश्य है इस बक्त आप साब देख सकते हैं और बारी संख्या में यहां पर जवानों की भी तैनाति की गई है तो वहीं इनफोर्स्मेंट टीम के अधिकारी इस बक्त यहां मौजूद हैं आला कि यहां जरूर आपको हम बता दें इनका ओल्रेडी दुकान है आप तस्वीरों में साब देख सकते हैं कि इनका ओल्रेडी दुकान है दुकान के बावजूद बाहर में यह दुकान लगा करके यहां बैठे हुए थे और जो दुकान एक्स्ट्रा है जो दुकान से एक्स्ट्रा इन्हों ने जो फलाकर रखा हुआ था उस पर इनफोर्स्मेंट टीम की करवाई चल रही है जो इस बग तस्वीरों में आप साब देख सकते हैं यह वातियार आप साब देख सकते हैं चाद दिन पहले समझाया था कि इसको हटा लो यहां पे जिए 27 मिलन होना है इस तरह से जो लगा हुआ आपका प्लास्टिक वरा ठीक नहीं है इंक्रोच्मेंट तो है यह प्लस देखने में खराब लग रहा है चाद दिन पहले समझाया यह नहीं माना बोला देखते हैं कौन ह करवाई होगी इनको पर करवाई किया जाएगा बिल्कुल केस होगा इंको पर और कुछ यहां पर अधिकारी यहां पर मवजूद हैं मुन से भी बात कर लेते हैं क्या इननों को सुचना पहले नहीं दी गई थी क्या कल भी सुचना इनको दे दिया गया था कि आप इसको जि है कि आप दिन भर का टाइम है कल तक खोल लिजे आज जब हम आये यहां पर बूले कि खोल लिजए तो बोला हम नहीं खोलें गया हम बाकी को बुलाया और इसको खोलने का करवाई करें इसको उल रेडी हम बाहर में दूखान निकालकार रख रहे हैं सरक तक तो सड़क पर इनका आदत है, शुरू से ही आदत है कि हम सड़क कोई घेर के रखना है, इनको बोलने के बाद तो अच्छा नहीं लगता है, जिसको फल लेना होगा वो पीछे से भी ले सकता है, यह थोड़ी है कि आगे रहेगा तो ही लेगा, लेकिन यहां तो सभाविक है कि हमको रोड पर ही रहना है, लगी जैसे ही मेरे काल से पुलिस पहुचती है, यह सिधा हो जाते हैं मेरे काल से साम्पार है, तुरत सांथ हो गए और समाना भी सबजब्त हो रहा है, अब हमें एक कि आप बताईए आप लोग कि यह इनके पास दुकान है कि नहीं है, इनके पा सांथ काट लेंगे, कि जी ट्वंटी पर पत्तरबाजी करने के बात कर दिया इन्होंने, अब इन्होंने कैसे बोला, इनके ख्याल मंसा थी, यह हमें नहीं मालूँ, ऐसे में तो भाई राज की जबी कराब होगी न, हाँ, हम बोले कि जी ट्वंटी चल होने वाला है, कम सम ह हमारे जारखन के रजदान जो राची है, उनकी अगवई में जो अधिचता अजच बने हुए है, जो कारे होने वाले संदरी करने वाला, वो करने दिजिए, तो सामने से प्लास्टिक वगरा है, जो फूट पाट जैसे बना रखे हैं, तेम्परोरी टैप को उसे हटा दिज अधिकर्मन मुक्त कराने के लिए फोर्सेज बुलाएं, और धावादल बुलाके यहां से काउंटर हटाने का एक है, जैसे ही पूलिस फोर्से यहां पहुचती है, वो बैक्ती सांथ हो जाता है, और अपने लाइन में आ जाता है, अपने गलती को एक्सेप्ट करता है, कि नहीं हम से गलती हुई है, अब आएंदा हम कुछ नहीं बोलेंगे, जो आप लोग कर रहे हैं, वो कोई दिकत नहीं है, लेकिन पहले जो आवेस में बाते आई, वो बड़ी बात है, हाला कि हमें साब हो रहे हैं, कि जब करवाई होती है, तो आवेस पुर्ण तरीके में लो बाहर में फिला करके ये दुकान रखे हैं, उस पे इंपोर्स्मेंट टीम की गाज गिर रही है, नमस्कार SMP नियूज में आप सभी का स्वागत है, कल आपने खबरों में देखा किस तरह से, अर्गोरा में अभियान चला और उस वक्त भी, हलाकि वहां तो कुछ नहीं लेकिन अभियान चला, लेकिन इस वक्त हमलों मौवजूद हैं कड्रू में, यहां पे एक फिर से अजब गजब का दरिस देखने को मिला, तस्वीरों के माधियम से आप देख रहे होंगे, कि भाई आप जब अभियान वाले आते हैं, इनका दुकान और लेडी है, और जब हाला कि यह कई एक दिनों से लगतार एलांस्मेंट चल रहा है, कि भाई आप सुख्षा से अपने दुकानों को समेट लें, आपका दुकान जहां तक है, वहीं तक रखें, बाहर निकाल कर न रखें, यह नया बात नहीं है, पिछले दो सालों से मैं खबर चला रहा हूँ, क यह कौन से लोग हैं, जिने सर्म नहीं आती, कौन से लोग हैं, जिने सर्म नहीं आती, खबर देखने के बाद, अधिकारियों को बोलने के बाद भी दुकान रहते हुए, दुकान को फैला करके सरक तर ले गए हैं, बात समझ रहें आप, खेर, जो फुटपात पे अपना ज चले बढ़ार यहां पर जो हुआ वो कहीं न कहीं कुछ लोग देखके यह मान रहे हैं कि गलत हुआ है अब बताइए आपका दुकान भी है जब अधिकारी आते हैं आपको बोलते हैं कि भाई ये समेट लो आप हटा लो तो आप क्या कीजिएगा कि हतियार लेके बढ़ जाई यदि कानुनन यदि लोग हैं यहां पर तो उनके पास कई ताकत है आपको भारी पड़ेगा और यहां भी भारी पड़ता हुआ दिक रहा है आज यहां पर जो कडरू में अभियान चला है कुछ अधिकारी हमारे साथ हैं हम बात कर लेते हैं यहां पर अभियान आप लोग कि इन लोग को पहले से नहीं बताय थे दस दिन से बता रहा है और Commons कि दो ले नहीं लगाता है लेकिन ये सकनार कर बात मन हो देखी कि लिए आप तो uns बोड़े आदमी बोल दो कि ऐसे बुछ हान बहुत ले रहे हैं इसलिए इनको फिर दिकत आ रहा है हलका में लेने वाले यहां भी तो गया कि सुनने माया कि अधियार लेकर बैट गये थे हाथियार वो अपना दिखा रहे थे बाजू काट लेंगे तुकांचु ये गता है कि डर के मारे ये लोग हट जाएंगे अच्छा आप ल चाकु छोडी खेलाओना है और भी कई लोग हैं हमारे साथ चाकु छोडी खेलाओना है हाला कि आप लोग तो बॉर्डर से आये हुए हैं एक्समाइन आर्मी है फिर से आपको अमरे रिपिट कर दें इस वक्त आपको खाकी बर्दी में दिख रहे हैं कभी देश का सेवा कर चुके हैं बॉर्डर पे बरफीलो तुफानों में खत्रों से खेल कर यहां पर आये हैं जो आपकी अभी सेवा कर रहे हैं एक्समाइन आर्मी है सर्विस तो आप लोगों ने छोड़ दिया रिटार हो गए आप लेकिन बताइए यह मामूली सा हतियार लेकर बहुत हतियार से खेले कोई अगर हतियार लेके भी आये उससे हमको डर नहीं है वो हतियार से हमारे को नहीं मार सकता है लेकिन क्या है हमको जनता को देख के चलता है यह नहीं कि हमको जनता को धमका के चलना है हम जनता को लेके जनता के फिवर में काम करना है इसलिए हम उसको बोले कि वह तुम जो भी है प्लास्टिक और नाली से उधर अपना सेफ करके अपना गुम्टी के अंदर अपना दु तो बोले यह च्ट्रक्चर को तोड़ दो अभी जी ट्वांटी तक तो बोला हम जी ट्वांटी में पथर भी मरवाएंगे तो फिर हमने एक्षन लिया इसके उपर और मुग असमिर करने वाला है क्या यहां तो फिर हमने उस पर एक्षन लेकर और उसको पूरा जप्त करा है अधियार लेके खड़े होजाओ कुछ भी गलत करोओ फिर लेके खड़े हो जाओ एक तो कानून गलत है ना हत्यार उसे हमने प्यार से चार दिन पहले ही समझा रखा है कि भाई G20 के चेकर में जो भी हो रहा संदरेकरन हो रहा है आप खटालो गुम्ती आप है गुम्ती में बेचो कोई दिकत नहीं है लेकिन यहां तो जो 100 वेंडर में से 2 ऐसे वेंडर है फुत्पात वेंडर सहर में आ रही है अगर आपके रांची सहर में आएगी तो एक तो रांची को दोनी के वज़े से लोग जानते हैं और जो G20 समेलन है इसके वज़े से लोग और जानेंगे बीस जैसे को 540 परत्यासी आ रहे है यहां पे रिप्रेजेंट करने के लिए अब उसके लिए गर हम लोग थोड़ा बहुत संदर्य करने कर रहे हैं तो इसमें क्या गलत है यह सही भी है ना भई क्या दिखत है यह फुटपात वाले तो है नहीं इनका दुकान है स्थायर करते हैं अब उसको महँड़ा पढ़ता है ना जब हम लोग तीन दिन पहले तो समझाय हम वे हैं कि तुम हटालो, तिन दिन से समझा रहा हैं, आज भी आए कुछ समझा रहा हैं, समझा नहीं हो, बोलता है कि मंदिर हटाई है, तो यह हटाई है, तो ढहला फिर देखा देंगे, तब हमने अपना पुलीस वड़ बुलाया है, और करवाई किया है, तो कानूनी करवाई होगी कानूनी करवाई बिलकुल होगी, नो डाउट, कानूनी करवाई बिलकुल होगी, यह इन्होंने साप कह दिया है, कुछ खबरों में आपने देखा होगा, कि इस तरह से कुछ लोगों के उपर एफाई आर की गई है, जो अभियान में बाधा उत्पन कर रहे हैं, ब्या आप से हम, आप हैं हमारी ताकत, लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेस्बुक पेस को फॉलो और लाइक जरूर करें, तो वहीं ब्यूस्तित खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद,